सप्लिमेंटरी रिजल्ट मामले पर सुनवाई पटना हाई कोट ने पूरे मामले पर जवाब मांगा है रज्जी सरकार और BPSC से दो सप्ता के भीतर जवाब की मांग की गई है फेज वन की सप्लिमेंटरी रिजल्ट में गरबड़ी मामले पर जवाब मांगा गया है 101 अभ्यर्थियों ने कोट में रिट याचिका दयर की थी पहली सुनवाई 8 परवरी 2024 को हुई थी और पहली सुनवाई में कोट ने 4 सब्ता में सरकार और आयूग से जवाब की मांग की थी तो बड़ी ख़बर आपको बतारें सिक्षक 42 सप्लिमेंटरी रिजाल्ट को लेकर ये पूरा मामदा है और पटना हाई कोट में सुनवाई हुई है और इससे पहले भी सुनवाई 8 परवरी 2024 को हुई थी इस पूरी ख़बर के दिख जानकारी के साथ संबादाता रजनीश फोन लाइन पर है रजनीश क्या कुछ जानकारी है विस पूरे मामदे को लेकर आगे क्या कुछ होना है कि पूरे मामले में जो अव्यर्थिया है उनका आरोप है कि भी प्रियंती सेजवन की बहाली में जो सप्लिमेंटरी का रिजल्ट है उसमें धानली हुई है